हलो फ्रेंड्स पॉर मेकिंग ग्रीन टी हम एक कप पानी लेंगे इसके बाद हम हाफ टी स्पून ग्रीन टी लेंगे यह हमने हाफ कट लैमन लिया है इसको हम अच्छा से निचोड लेंगे देखिए मैंने पूरी तरह से निचोड लिया है अब हम शूगर के अलावा और क्या क्या डाल सकते ग्रीन टी में यह देखेंगे मैंने वन टी स्पून हनी लिया है जिसको हम शाहद बोलते है इसके बाद हमने शूगर फ्री लिया है वन पॉच और यह मैंने गुड लिया है थोड़ा सा तुकड़ा अब हम सबसे पहले गैस ओन करेंगे इसके बाद यह मैंने एक पतेली रग दी है इसमें आप वन कप वाटर डाल लीजे अब हम इसकी बॉइलिंग आने तक इसका इंतजार करेंगे यह देखिए यह अच्छे से बॉइल हो जाना चाहिए यह हमारा अच्छे से उबाला गया अब हम गेस ओफ कर देंगे इसके बाद मैंने एक ग्रीन टी लिव्स टाल ली है तो इसको अच्छे से हम मिला लेंगे चम्मच की मदद से इसके बाद आप एक प्लेट से इसको ढख के रख दीजे आफटर थ्रे मिनिट्स हम इसको खुलेंगे यह देखिए अब हम अच्छे से इसको मिला लेंगे हमारी ग्रीन टी रेडी हो चुकी है अब हम इसको कप में चान लेंगे चन्नी की मदद से बहुत ही धान से कीजेगा क्योंकि अभी हमारी गरम है ग्रीन टी यह बहुत ही बेनिफिशल होती है हेल्थ के लिए और इससे हमारी स्कीन भी ग्लो करती है और हैड्स के लिए बहुत है अब इसके बेनिफिट्स के बारे में और जानना चाते है तो आप मुझे कमेंट्स कीजेगा मैं इस पर और वीडियो आपके लिए बनाऊंगी अब ये ग्रिंटी चंचुकी है इसके बाद अब हम इसमें निम्बू का रस मिला देंगी अब इसको अब हम अच्छे से मिला लेंगे ये हमारी ग्रिंटी रेडी हो गई है अब मैं इसमें मिठास के लिए शुगर फ्री डाल रही हूँ अगर आपको शुगर फ्री अच्छा नहीं लगता ये नहीं है आपके घर में तो आप उसके अलावा गुड या शेहर डाल के भी बना सकते है ये हमारी ग्रिंटी पूरी तरह से रेडी हो गई है यहापे मैंने आपको बैस्ट टाइम बताया ग्रिंटी पीने का ताकि आपका फैट लॉस जल्दी से जल्दी हो और इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना बिलकुल ना भूले फ्रेंड्स आपके वाँ से जल्दी पी हेस्ट और कमेंट कर दो और कमेंट 총